हेलो एवरीवन, आज का हमारा topic B A B S C second year partial differential equation exercise 3.2। Exercise 3.2 के अंदर बात करते हैं आज क्वेश्चन नंबर 11 की। क्वेश्चन है हमारे पास y z p square minus q is equal to zero, ये हमारे पास क्वेश्चन है, ठीक है। और प्रीवियस वीडियो के अंदर प्यारे बच्चों जो लास्ट क्वेश्चन था अपना क्वेश्चन नंबर 10, उसके अंदर सेकंड लास्ट लाइन ये लिखी हुई थी, ठीक है। और मैं यहाँ पे ये लिखना भूल गया था, वहाँ पे अपॉन में x square plus y square, ठीक है, ये लिखना भूल गया। तो यहाँ से क्या हुआ, जो इसका डेरिवेटिव था वो डेरिवेटिव मैंने इसके अकॉर्डिंग कर दिया, फिर एक्स स्क्वायर प्लस के वाई स्क्वायर, ठीक है, जबकि हमारे पास नीचे ये भी था, ठीक है, नीचे ये था, तो इसका जो डेरिवेटिव बनेगा वो डेरिवेटिव हमारे पास बन जाएगा log of x square plus के वाई स्क्वायर, ठीक है जी। और इसका डेरिवेटिव हमारे पास प्लस हो जाएगा one by a tangent inverse y upon x, ठीक है जी। और लास्ट में हमारे पास एक कॉन्स्टेंट आ जाएगा, कॉन्स्टेंट हमारे पास b, राइट। ये हमारे पास आएगा उसका फाइनल आंसर, ठीक है। तो उस क्वेश्चन नंबर 10 के अंदर जो लास्ट सेकंड लाइन थी उसके अंदर आप एक ये लिख देना x square plus y square, ठीक है जी। और नीचे a by two log of x square plus y square, यहाँ पे माइनस होगा तो आप प्लस कर देना, ठीक है। तो ये हमारा इसका फाइनल आंसर है क्वेश्चन नंबर 10 का, जो हमने प्रीवियस वीडियो के अंदर किया हुआ था, ठीक है जी। आई होप आप समझ गए होंगे। तो प्यारे बच्चों बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 11 की। देखो आपसे बात करते करते एक आधा वर्ड छूट जाता है, ठीक है, तो उसका चल जाता है हमारा क्या है, मिसप्रिंटिंग है, लेकिन आपकी नहीं होनी चाहिए। तो ये हमारे पास question number 11 y z p square minus के क्या इज इक्वल टू जीरो। तो let f of x y z p q is equal to y z p square minus z is equal to zero, इसको नाम देते हैं इक्वेशन नंबर 1 का, ठीक है जी। हेयर एफ पी निकालेंगे, इसका डेरिवेटिव पी के रिस्पेक्ट में, तो क्या बनेगा हमारे पास टू पी वाई जेड, ठीक है जी। एफ क्यू निकालेंगे, हमारे पास यहाँ पे क्या हो, सॉरी एफ क्यू निकालेंगे तो माइनस वन आएगा, एफ जेड निकालेंगे तो वाई पी स्क्वायर आएगा, एफ एक्स मेरे पास जीरो है, एफ वाई निकालेंगे एफ वाई आएगा जेड पी स्क्वायर, ठीक है। ये हमारे पास हो गया। Now Charpit auxiliary equations are, वो हमारे पास क्या बनती है, d x upon f p minus f p, d y upon minus f q, d z upon minus के p time f p minus के q time f q is equal to d z d p upon f x plus के p time f z डी क्या अपॉन में एफ वाई प्लस के Q time F Z is equal to D F upon zero. ठीक है, आपको Charpit auxiliary equation अब याद हो चुकी होगी। ठीक है जी, तो अब यहाँ से वैल्यू पुट करते हैं D X upon minus F P, F P की value two P Y Z, तो मेरे पास माइनस के two P Y Z, D Y upon minus के एफ क्यू, एफ क्यू की वैल्यू है माइनस वन, तो ये बन जाएगा प्लस वन। ठीक है, फिर उसके बाद डी जेड माइनस का P time F P, F P की वैल्यू हमारे पास आई है टू पी वाई जेड, तो बन जाएगा पी स्क्वेयर, इसको लिख दूँ माइनस का two P square Y Z. ठीक है जी, फिर माइनस का क्यू टाइम एफ क्यू की वैल्यू है माइनस वन, तो ये बन जाएगा प्लस का वन। ठीक है, D P upon F X की वैल्यू हमारे पास है जीरो के equal, P time F Z की वैल्यू हमारे पास है वाई पी स्क्वेयर, तो इसको लिख दो पी क्यूब वाई। हाँ जी, पी हमारे पास था और पी स्क्वेयर ये था, तो ये बन जाएगा वाई पी क्यूब या पी क्यूब वाई। ठीक है, तो डी क्या हुआ अपॉन में एफ वाई, एफ वाई की value Z P square plus के क्या टाइम एफ जेड की वैल्यू हमारे पास है Y P square, Y P square D F upon zero, इसको मान लेता हूँ मैं इक्वेशन नंबर टू। अब हमें यहाँ से एक ऐसा फ्रैक्शन चूज करना है जिससे हम पी और क्यू की वैल्यू इजीली निकाल सकते हो। ठीक है, तो यहाँ से हमारे पास क्या हम ये सेकंड फ्रैक्शन और ये ले ले, वाई है, वाई यहाँ पे आ जाएगा, उसका इंटीग्रेशन हम कर सकते हैं। ठीक है, D P upon Y, Y cube हमारे पास है, therefore taking second and fourth fraction of equation two, तो यहाँ से हमारे पास बनेगा D Y upon one is equal to D P upon P cube Y. हाँ जी, इतना काम हमारे पास हो गया। ओके, तो यहाँ से हम क्या निकाल सकते हैं, वाई को साइड भेज देते हैं, Y D Y is equal to D P upon P cube. हाँ जी, अब इसका करेंगे हम इंटीग्रेशन, एक सेकंड देना मुझे। ठीक है, तो यहाँ से हम क्या करते हैं, इसका इंटीग्रेशन करते हैं। तो इंटीग्रेशन करेंगे तो हमारे पास क्या आ जाएगा, इंटीग्रेटिंग वाई स्क्वायर अपॉन में two is equal to one by P cube है, तो इसका इंटीग्रेशन हमारे पास क्या बन जाएगा, माइनस के one by two P square. हाँ जी, और प्लस के कॉन्स्टेंट मान लेते हैं सी। ठीक है, अब टू यहाँ पे, टू यहाँ पे, टू एल से मिलेंगे। ठीक है जी, तो यहाँ से बन जाएगा मेरे पास टू सी। उस टू सी को मैं कुछ इंटीग्रेशन मान लेता हूँ, कुछ कॉन्स्टेंट मान लेता हूँ अलग से, क्यों मेरे पास कॉन्स्टेंट क्या बन जाएगा जी, ए मान लेता हूँ मैं। ठीक है, तो one by P square plus का ए, ये हमारे पास कॉन्स्टेंट हो गया। ओके, हमें चाहिए पी की वैल्यू या पी स्क्वायर वैल्यू निकल जाए यहाँ से। ठीक है, ए कॉन्स्टेंट आ गया तो इसको मान लेते हैं ए कॉन्स्टेंट। ठीक है जी, जो टू सी था वो हमारे पास ए हो गया। ओके, तो मुझे यहाँ से पी स्क्वायर की वैल्यू निकालनी है, राइट। तो पी स्क्वायर को मैं यहाँ भेज दूँ, उसे निकाल सकता हूँ मैं, या फिर मैं क्या करूँ, वाई स्क्वायर माइनस का ए माइनस के वन बाई पी स्क्वायर, ठीक है। तो यहाँ से माइनस कॉमन ले दूँ तो ये बन जाएगा ए माइनस के y square is equal to one by p square, और पी स्क्वायर को यहाँ भेज देते हैं तो वन अपॉन ए माइनस का वाई स्क्वायर। हमारे पास पी स्क्वायर की वैल्यू आ गई, p square is equal to one upon a minus का वाई स्क्वायर, राइट। हाँ जी, इतना काम हमारे पास हो गया। इसको करते हैं इक्वेशन नंबर वन के अंदर पुट, पुट इन इक्वेशन वन, ठीक है। ये चीज़ आपने नोट कर ली होगी। इक्वेशन वन के अंदर इसको पुट करेंगे p square is equal to this, तो मेरे पास बनेगा वाई जेड, और पी स्क्वायर की वैल्यू है one upon a minus y square. जो माइनस क्या हुआ है इसको मैं इक्वल टू ले जाता हूँ तो हमारे पास बन जाएगा क्यू की वैल्यू, ठीक है जी। तो क्यू की वैल्यू आ गई हमारे पास, therefore q is equal to y z upon a minus के वाई स्क्वायर, ठीक है। तो मेरे पास क्यू की वैल्यू ये आ गई, राइट। अब हमें पी की वैल्यू चाहिए तो पी की वैल्यू यहाँ से निकाल सकते हैं ना, p is equal to one by root of a minus के वाई स्क्वायर, हाँ जी लिख सकते हैं इसको रूट, ठीक है। तो to find solution put the values of p and q in dz is equal to p dx plus के q dy, ठीक है, ये हमारे पास हो गया। ओके जी, तो यहाँ से हमारे पास क्या बन जाएगा, dz is equal to p की वैल्यू है one by root of a minus के y square d x plus के क्यू की वैल्यू है y z upon a minus के वाई स्क्वायर डी वाई, ठीक है जी। इतना काम हमारे पास हो गया। ओके, तो यहाँ से देखो डी जेड है और इसके पास भी जेड है, तो इसको एक साथ कर लेते हैं कंबाइन, हो सकता है यहाँ से हमारे पास कुछ बन जाए। Y z upon a minus के y square d y is equal to one by root of a minus के वाई स्क्वायर डी एक्स। यहाँ से हमारे पास अभी तो कुछ नहीं बन रहा, तो एक काम करते हैं, जो रूट ए माइनस का वाई स्क्वायर है इसको कर देते हैं मल्टीप्लाई, तो इसको क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे यहाँ पे इस साइड, तो ये बन जाएगा डी जेड माइनस का वाई जेड अपॉन में ए माइनस का वाई स्क्वायर डी वाई, और इसकी मल्टीप्लाई करेंगे root of a minus के y square is equal to d x. तो यहाँ से बन जाएगा रूट ऑफ ए माइनस का वाई स्क्वायर डी जेड माइनस का रूट ये है, एक पावर ये है, तो पावर नीचे बच जाएगी मेरे पास हाफ, रूट ए माइनस का y square d y is equal to d x. अब हमारे पास हो सकता कुछ बन जाए, तो देखो first function as it is, derivative of second, second मतलब जेड, जेड का डेरिवेटिव डी जेड, ठीक है जी। फिर second as it is, derivative of first, इसका डेरिवेटिव करेंगे तो हमारे पास आएगा माइनस के one by two root of a minus के वाई स्क्वायर, फिर इसका डेरिवेटिव करेंगे तो आएगा माइनस के टू वाई, तो मेरे पास ये आ जाएगा, ठीक है जी। तो ये आपस में क्या हो जाएंगे, कैंसिल आउट हो जाएंगे, राइट। तो हमारे पास इसको लिख सकते हैं derivative of root a minus के वाई स्क्वायर इंटू में जेड, ठीक है जी, is equal to d x. अब करते हैं इसका इंटीग्रेशन, तो यहाँ से हमें मिलेगा रूट ऑफ ए माइनस का वाई स्क्वायर इंटू में z is equal to x plus एक अनदर कांस्टेंट बी, ठीक है। तो यहाँ से जेड की वैल्यू हम निकाल सकते हैं अपॉन में रूट ले जा करके, ठीक है। और हम कर सकते हैं यहाँ से इसका स्क्वायर, ए माइनस के y square into z square is equal to x plus b का होल स्क्वायर, ठीक है। हम इसके सॉल्यूशन को ऐसे भी लिख सकते हैं, अदरवाइज हम क्या कर सकते हैं, जो रूट ए माइनस के वाई स्क्वायर है इसको इसके नीचे भी लिखेंगे, इसके नीचे भी लिखेंगे, ठीक है जी। ये हुआ हमारा इसका कंप्लीट आंसर। अब बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। Question number 12, 2 time p q plus p y plus q x plus x square plus y square is equal to 0। ये हमारे पास है। Let f of x y z p q is equal to 2 time p q plus के पी वाई प्लस के q x plus x square plus y square is equal to 0। इसको नाम दिया हमने इक्वेशन नंबर 1 का, ठीक है जी। Here f p is equal to p time derivative करेंगे, पी का डेरिवेटिव, तो यहाँ से बनेगा टू क्यू और हमारे पास ये है तो पी कॉमन आ जाएगा, तो 2 टाइम क्यू प्लस वाई, ठीक है। एफ क्यू निकालेंगे, क्यू यहाँ पर भी, क्यू यहाँ पर भी, तो 2 time p plus x, f x निकालेंगे, एफ एक्स हमारे पास यहाँ पर भी है तो ये बन जाएगा टू क्यू प्लस के टू एक्स, यानी two plus two time q plus के एक्स, ठीक है जी। यहाँ से बनेगा हमारे पास 2 टाइम क्यू, यहाँ से बनेगा टू एक्स, तो 2 कॉमन आ गया q plus x. F y, f y निकालेंगे, यहाँ से हमारे पास 2 टाइम पी और यहाँ से 2 टाइम वाई, तो 2 टाइम पी प्लस वाई, ठीक है जी। एफ जेड निकालेंगे, एफ जेड हमारे पास जेड की यहाँ पे कोई टर्म प्रेजेंट नहीं है, तो एफ जेड की वैल्यू हो जाएगी हमारे पास 0 के इक्वल, ठीक है जी। Now Charpit's auxiliary equation are dx upon minus fp, dy upon minus fq, dz upon minus p time fp minus q time fq, dp upon F X plus के P time F Z, D Q upon F Y plus के Q time F Z D F upon zero. ठीक है जी, इतना काम हमारे पास हो गया। Now d x upon minus F P, F P के वैल्यू दिस, तो माइनस के two time Q plus Y, D Y upon minus के एफ क्यू, एफ क्यू की वैल्यू है two time P plus X, D Z upon minus का पी टाइम इसकी वैल्यू एफ पी की वैल्यू हमारे पास two time Q plus Y minus का टू टाइम यहाँ पे आ जाएगा Q P plus X, D P upon F Y, F Y की वैल्यू है two time P plus Y, F Z की वैल्यू हमारे पास जीरो, तो ये जीरो रहेगा, डी क्यू अपॉन, एक सेकेंड एक सेकेंड छोटी सी mistake, D P upon F X आएगा, F X value two time Q plus X, Q plus X, और डी क्या है, डी क्यू की वैल्यू हमारे पास एफ एफ वाई है, एफ वाई की वैल्यू हमारे पास है two time P plus Y, ठीक है जी, और D F upon zero, right. तो इसको नाम देते हैं इक्वेशन नंबर टू का। अब यहाँ से पी क्यू की वैल्यू कैसे निकाल सकते हैं, तो यहाँ से देखो माइनस का टू टाइम क्यू प्लस वाई और टू टाइम क्यू और two time Y cancel out हो जाएगा, माइनस का टू पी माइनस का टू एक्स प्लस का टू एक्स प्लस का टू पी कैंसिल आउट हो जाएगा। तो therefore each fraction of two is equal, each fraction हमारे पास किसके इक्वल हो जाएगा, इनको हम ऐड कर देते हैं, डी एक्स प्लस के डी वाई प्लस के डी पी प्लस के डी क्यू, ठीक है जी, इसके इक्वल हमारे पास हो जाएगा। तो यहाँ से हमारे पास क्या बनेगा, ये डी एक्स माइनस का टू क्यू माइनस का two Y, D Z minus का टू पी माइनस का two X, D P plus का टू क्यू प्लस का टू एक्स, इसकी वैल्यू प्लस का टू पी प्लस का टू वाई। तो यहाँ से देखो माइनस टू क्यू से प्लस टू क्यू कैंसिल आउट हो गया, माइनस टू वाई से plus two Y cancel out हो गया, माइनस टू से प्लस हमारे पास यानी माइनस टू एक्स से plus two X cancel out हो गया, और माइनस टू पी से और ये हमारे पास टू वाई, ठीक है जी, two Y two Y two P two P two X two X two Q two Q, ये सारे के सारे क्या हो गए हमारे पास कैंसिल आउट हो गए, ठीक है जी। तो यहाँ से हमारे पास क्या बन जाएगा, डी एक्स प्लस के डी वाई प्लस के डी पी प्लस के D Q is equal to zero, ठीक है। अब इसका करेंगे हम इंटीग्रेशन, तो ये बन जाएगा एक्स प्लस के वाई प्लस के पी प्लस के Q is equal to zero. तो यहाँ से आ जाएगा हमारे पास Is equal to हम कांस्टेंट लिख देते हैं ए कांस्टेंट, ठीक है जी। तो p plus x plus के q plus y is equal to a, ठीक है। इसको नाम देते हैं इक्वेशन नंबर थ्री का। अब फ्रॉम वन एंड थ्री से जल्दी से इसको नोट करो, ठीक है जी। फिर हम क्या करेंगे, ऐसे ही यहाँ पे बनाने की कोशिश करेंगे इसके अंदर, ठीक है। तो इसके पास p q p y q x, x square y square है, तो टू एक्स वाई ऐड कर देंगे, टू एक्स वाई सब्ट्रैक्ट कर देंगे। जल्दी से एक बार नोट करो इसको। फ्रॉम वन से वन हमारे पास ये दे रखी है two p q plus के two p y plus के two q x plus x square plus y square, ठीक है, ये हमारे पास है। तो यहाँ पे देखो सारे टू पी क्या हुआ है, टू पी वाई है, टू क्या हुआ एक्स है, ये x square plus y square है। तो यहाँ से हमारे पास एक्स प्लस वाई का होल स्क्वायर बन सकता है या एक्स माइनस वाई का होल स्क्वायर बन सकता है। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे अपने पास से टू एक्स वाई ऐड कर देते हैं और टू एक्स वाई सब्ट्रैक्ट कर देते हैं इक्वल टू जीरो, ठीक है जी। अब ये सारे टर्म प्लस की है तो यहाँ से देखो कॉमन निकल सकता है टू पी क्यू, तो यहाँ पे मेरे पास टू पी वाई है तो यहाँ से टू पी कॉमन आ जाएगा, अंदर बचेगा क्यू प्लस के वाई, ठीक है जी। अब मेरे पास आ गया टू क्या एक्स टू एक्स वाई, तो प्लस के यहाँ से टू एक्स कॉमन आ जाएगा, अंदर बचेगा क्यू प्लस वाई, ठीक है जी, q plus y q plus y. अब ये वाला टर्म यूज कर ली तो बची ये एक्स के प्लस वाई के माइनस के टू एक्स वाई, तो ये बन जाएगा हमारे पास एक्स माइनस वाई का whole square is equal to zero, ठीक है जी। तो यहाँ से क्यू प्लस वाई फिर से कॉमन आ जाएगा, क्यू प्लस वाई कॉमन आ जाएगा, टू बाहर है, अंदर बचेगा पी प्लस एक्स, ठीक है जी, प्लस के एक्स माइनस के वाई का whole square is equal to zero. अब यहाँ पे क्या करते हैं, इक्वेशन नंबर थ्री का यूज कर लेते हैं। तो क्या प्लस वाई के लिए यहाँ से कितनी हो जाएगी, a minus p plus x, तो two time a minus p plus x, p plus x plus के एक्स माइनस वाई का whole square is equal to zero. तो ये बन जाएगा मेरे पास two a p plus x minus का टू टाइम पी प्लस एक्स का होल स्क्वायर प्लस के एक्स माइनस वाई का whole square is equal to zero. हाँ जी, तो यहाँ से देखो p plus x, p plus x, p plus x के अंदर इक्वेशन क्या है, क्वाड्रेटिक है, लेकिन एक कोएफिशिएंट नेगेटिव है, तो हम क्या करते हैं इसको नेगेटिव से मल्टीप्लाई करते हैं, तो ये बन जाएगा positive two time p plus x का होल स्क्वायर, ठीक है जी, यहाँ से हमने क्या निकाल दी, क्यू प्लस वाई के लिए निकाल दी। आप क्यू प्लस वाई निकाल दो, पी प्लस एक्स निकाल दो। चलिए मैं क्या एक काम करता हूँ, इसको पी प्लस एक्स निकाल देता हूँ यहाँ से, ठीक है, ताकि फिर ये क्वेश्चन हमारे पास एक क्वेश्चन हमने किया था क्वेश्चन नंबर फोर वैसा बन जाएगा, ठीक है जी। तो टू टाइम क्यू प्लस वाई आपको सोल्व करने में आसानी रहेगी। पी प्लस एक्स की वैल्यू कितनी हो जाएगी, ए माइनस के Q plus Y plus X minus Y का whole square is equal to zero. तो हमारे पास ये बनेगा two A Q plus Y minus का टू क्यू प्लस वाई का होल स्क्वायर प्लस का एक्स माइनस का वाई का whole square is equal to zero, और ये बन जाएगा हमारे पास क्यू प्लस वाई के अंदर क्वाड्रेटिक। तो नेगेटिव है पॉजिटिव बनाना पड़ेगा, तो टू टाइम क्यू प्लस वाई का होल स्क्वायर माइनस का टू ए क्यू प्लस वाई और माइनस का एक्स माइनस का वाई का whole square is equal to zero, ठीक है जी। तो यहाँ तक हमारा काम हो चुका है। अब इसके बाद जो भी आपको काम करना है वो काम आप खुद करेंगे, ठीक है जी। ये क्यू प्लस वाई के अंदर क्वाड्रेटिक है तो यहाँ पे लगाएंगे क्वाड्रेटिक फॉर्मूला, ठीक है जी। क्वाड्रेटिक फॉर्मूला लगा के दिखा देता हूँ। Q plus Y is equal to minus का बी करते हैं तो यहाँ पे आ जाएगा हमारे पास two A plus minus root of B square, इसका स्क्वायर करेंगे तो फोर ए स्क्वायर, ठीक है जी। माइनस का फोर ए सी माइनस ये तो प्लस का चार दूनी आठ, ठीक है। तो यहाँ से बनेगा हमारे पास एक्स माइनस वाई का होल स्क्वायर अपॉन में टू ए, टू मतलब फोर, ठीक है जी। ये हमारे पास हो जाएगा। तो यहाँ तक मैं छोड़ रहा हूँ। इसके बाद ये आपका सेम एज क्वेश्चन नंबर फोर, जो हमने क्वेश्चन नंबर फोर किया था सेम आपको वैसे इसको प्रोसीड करना है, ठीक है जी। हो सकता है इसका आंसर में भी सेम आ जाए, ठीक है, वो आप चेक कर लेना एक बार। बिल्कुल सेम ऐसे ही प्रोसीजर आपको फॉलो करना है। तो ये क्वेश्चन आप खुद ट्राई करेंगे। अगर आपसे फिर भी नहीं होता है तो नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा, या फिर हमारे WhatsApp Group में या टेलीग्राम, Telegram group में ऐड होकर के वहाँ पे आप इसको डिस्कस कर सकते हो। बिल्कुल आसान क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर फोर जैसा है। क्वेश्चन फोर मैंने आपको करवा दिया, ठीक है जी। Question number thirteen, P time one plus Q square plus B minus Z into Q is equal to zero. तो let f of x y z P Q is equal to P time one plus Q square plus के B minus Z into Q is equal to zero. इसको नाम दिया हमने इक्वेशन नंबर वन का, ठीक है जी। Here F P is equal to P time derivative करेंगे तो ये बनेगा वन प्लस के क्यू स्क्वायर। एफ क्यू निकालेंगे तो यहाँ से आएगा हमारे पास एफ क्यू, तो ये बन जाएगा टू क्यू और बाहर पी है तो टू पी क्यू, और यहाँ से करेंगे तो प्लस बी माइनस जेड, ठीक है। एफ जेड निकालेंगे तो यहाँ से आएगा हमारे पास माइनस का क्यू, एफ एक्स निकालेंगे, एफ एक्स की वैल्यू हमारे पास जीरो है, एफ वाई निकालेंगे, एफ वाई की वैल्यू हमारे पास क्या है, जीरो के इक्वल है। ठीक है जी, इतना काम हमारे पास हो गया। नाउ बाय Charpit method या Charpit's auxiliary equation, Charpit's auxiliary equations are, तो हमारे पास क्या बनती है, d x upon minus f p is equal to d y upon minus के f q is equal to d z upon में माइनस का p time f p minus का q time f q is equal to d p upon f x plus के p time f z, d q upon f y plus के q time f z is equal to d f upon zero. ठीक है, इतना काम हमारे पास हो गया। Now d x upon minus का एफ पी, एफ पी की वैल्यू वन प्लस क्यू स्क्वायर, तो माइनस का one plus q square, d y upon f q, f q की वैल्यू टू पी क्यू प्लस का बी माइनस का जेड, तो माइनस का two p q plus b minus z. ठीक है जी, is equal to d z upon minus का पी टाइम एफ पी की वैल्यू है one plus q square minus का क्यू टाइम एफ क्यू की वैल्यू है टू पी क्यू प्लस का बी माइनस का जेड। ठीक है, d p upon f x, f x की वैल्यू जीरो, तो p time f z, f z की वैल्यू हमारे पास आई है यहाँ से माइनस का क्यू, तो माइनस का पी क्यू डी क्यू अपॉन एफ वाई की वैल्यू है जीरो। ठीक है, क्यू टाइम, क्यू टाइम हमारे पास एफ जेड, एफ जेड की वैल्यू माइनस का क्यू, तो ये बन जाएगा माइनस का q square is equal to d f upon zero. ठीक है, तो यहाँ से हमारे पास पी और क्यू की वैल्यू निकालना कहाँ से इजी रहेगा, क्या हम यहाँ से निकाल दें, क्या उससे क्यू कैंसिल आउट हो जाएगा, यहाँ से हमारे पास इसका आंसर आ जाएगा पी और क्यू की वैल्यू। ठीक है जी, taking fractions d p upon minus का p q is equal to d q upon minus का क्यू स्क्वायर। तो यहाँ से देखो एक क्यू से एक क्यू कैंसिल आउट हो जाएगा, माइनस से माइनस कैंसिल आउट हो जाएगा, तो ये बनेगा d p upon p is equal to d q upon q. ठीक है जी, इंटीग्रेट करेंगे इसका, इंटीग्रेटिंग, तो यहाँ से हमें क्या मिलेगा, log p is equal to log q plus का log a, तो ये बन जाएगा यहाँ से p is equal to q a। इसको नाम दिया हमने इक्वेशन नंबर थ्री का। ठीक है जी, अब इस इक्वेशन थ्री को हम पुट करेंगे इक्वेशन नंबर वन के अंदर, पुट इन इक्वेशन नंबर वन, तो वहां से हमें क्या मिलेगा, निकालते हैं क्या मिलेगा।
इक्वेशन वन के अंदर जब इस वैल्यू को पुट करेंगे p इज इक्वल टू क्या हुए, तो ये बन जाएगा हमारे पास क्या हुए, वन प्लस क्या होगा स्क्वायर प्लस के b माइनस जेड इंटू क्या हो इज इक्वल टू जीरो। तो यहाँ से देखो हमारे पास क्या हो यहाँ पे, क्या हो यहाँ पे, तो क्या कॉमन निकाल ले, क्या कॉमन निकलेगा तो अंदर क्या बचेगा हमारे पास, a time one plus Q square plus के b minus z is equal to zero. ठीक है जी, तो यहाँ से हमारे पास क्या चीज़ आई है, जो ये इक्वेशन थ्री है मैं इसको ऊपर लिख देता हूँ, p इज इक्वल टू क्या हुए इक्वेशन थ्री। ठीक है, तो हमारे पास ये चीज़ बन गई। अब देखो यहाँ से क्या है, अंदर क्या स्क्वायर है, ठीक है, तो क्या क्यूब में इक्वेशन बन जाएगी, तो क्या वो कॉमन निकलेगा हमारे पास, तो यहाँ से क्या आ जाएगा, यहाँ से आएगा either Q is equal to zero और ए टाइम वन प्लस क्यू का square plus b minus z is equal to zero. ठीक है जी, यहाँ से हमारे पास ये केस बनेंगे। अब या तो ये जीरो के इक्वल होगा या ये जीरो के इक्वल हो गया। ठीक है, अब अगर ये जीरो के इक्वल हो गया तो therefore p is equal to zero किसकी हेल्प से, फ्रॉम थ्री की हेल्प से। हाँ जी, क्या वैल्यू जीरो यहाँ पुट कर दो आप, तो p की वैल्यू क्या हो जाएगी, जीरो हो जाएगी। ठीक है, तो यहाँ से मेरे पास क्या आ जाएगा, d z is equal to d z is equal to zero. हाँ जी, d z is equal to क्या होता है, पी डी एक्स प्लस क्या डी वाई, तो पी की वैल्यू जीरो, क्या वैल्यू जीरो है, तो मेरे पास ये बन जाएगा, इसका इंटीग्रेशन करेंगे तो यहाँ से मेरे पास आ जाएगा जेड इज इक्वल टू एक कॉन्स्टेंट आ जाएगा के, कॉन्स्टेंट मान लेते कोई भी। ठीक है जी, ये मेरे पास आ गया। तो ये हमारे पास क्या है, it is not a complete solution, complete integral. क्यों नहीं है, because it does not contain two arbitrary constants. ठीक है जी, इसका दो आर्बिट्रेरी कांस्टेंट नहीं है तो इसलिए इसका कंप्लीट सॉल्यूशन नहीं होगा। ठीक है, यहाँ से तो हमारे पास कंप्लीट सॉल्यूशन नहीं आया। अब इसकी बात करते हैं तो क्या हमारे पास यहाँ से आएगा, तो इसकी बात करेंगे तो यहाँ से हमारे पास क्या बन जाएगा, a time one plus Q square is equal to, ये उस साइड जाएगा तो जेड माइनस का बी, तो वन प्लस Q square is equal to z minus का बी अपॉन ए। हाँ जी, ये पहुंच जाएगा यहाँ पे। अब Q square is equal to z minus का बी अपॉन ए माइनस का वन, ये वन उस साइड चला गया तो माइनस का हो गया हमारे पास। ओके, तो यहाँ से क्या बनेगा, इसको मैं लिख सकता हूँ Q square is equal to z minus का बी माइनस का ए अपॉन में ए। ठीक है, तो वन अपॉन ए मेरे पास है यहाँ पे, चलो इसको देखते हैं एक बार।
हमारे पास यहाँ से आ गई क्यू स्क्वायर की वैल्यू। ओके, क्यू कहीं और है हमारे पास यहाँ पे, one plus Q square P minus Z, Q हमारे पास कॉमन आ गया, ठीक है। तो क्यू की वैल्यू मेरे पास ये आ चुकी है क्यू स्क्वायर की वैल्यू। तो यहाँ से जो क्यू की वैल्यू होगी वो मेरे पास क्या हो जाएगी, रूट ऑफ जेड माइनस का बी माइनस का ए अपॉन में ए। हाँ जी, तो मेरे पास यहाँ पे वन अपॉन ए आ रखा है, ठीक है, कांस्टेंट है तो कांस्टेंट से मेरे कोई फर्क नहीं पड़ता, कांस्टेंट ऊपर लूँ कांस्टेंट नीचे लूँ। तो मैं इसको क्या लिखूँ, मैं इसको कुछ ऐसे लिख दूँ कि सी टाइम जेड माइनस का बी माइनस का ए, ठीक है, वेयर जो मेरे पास सी है ये किसके इक्वल है जी, वन अपॉन ए के इक्वल है, ठीक है। मैंने यहाँ पे लिख दिया, कांस्टेंट डिफाइन कर दिया कि जो मैंने सी लिया है ये सी क्या है जी, ये वन अपॉन ए की वैल्यू है, ठीक है। तो मेरे पास यहाँ से क्या की वैल्यू आ गई, तो देयरफॉर जो पी होगा वो मेरे पास क्या हो जाएगा, ए टाइम क्यू की वैल्यू कितनी है, क्यू की वैल्यू है जी जेड माइनस का बी माइनस का ए और साथ में क्या मल्टीप्लाई में सी, ठीक है। ये मेरे पास हो गई है, पी की वैल्यू आ गई, क्यू की वैल्यू आ गई, ठीक है। Put values of P and Q in dz is equal to P dx plus के क्या हो dy। तो therefore dz is equal to P की value a time root of c time z minus का b माइनस का a dx plus के क्यू की वैल्यू मेरे पास है root of c time z minus का b माइनस का a dy, ठीक है जी। तो root of c time z minus का b माइनस का a, root of c time z minus का b माइनस का a कॉमन आ जाएगा। कॉमन आकर के मैं इसको डिवाइड में ले जाऊँ नीचे, क्योंकि हम जेड के जेड की टर्म उसके अंदर, तो इसको लिख सकते हैं हम c time z minus b minus a, हाँ जी लिख सकते हैं इसको हम ऐसा, ओके। यहाँ बचेगा ए डी एक्स प्लस के डी वाई। अब करते हैं इसका इंटीग्रेशन, इसका इंटीग्रेशन करेंगे यहाँ से वन अपॉन रूट है, वन अपॉन रूट का इंटीग्रेशन क्या होता है, टू टाइम रूट हो जाता है जी, टू टाइम रूट, तो सी जेड माइनस का बी माइनस का ए, ठीक है जी। अपॉन में जेड का कोफिशिएंट क्या आएगा, इसका मल्टीप्लाई करेंगे तो सी आएगा, तो अपॉन में सी इज इक्वल टू यहाँ से ए एक्स प्लस का वाई, एक कांस्टेंट मान लेते हैं बी के इक्वल, ठीक है जी। इसके इक्वल हमारा काम हो गया, ओके। और यहाँ से हमारे पास क्या बनेगा, अब ये चीज़ आपने नोट कर ली होगी, तो मैं इसको इरेज कर देता हूँ।
तो अब हमारे पास जो आंसर आया है, आंसर हमारे पास ये आ गया, ठीक है जी, ये आंसर हमारे पास आ चुका है। ओके, तो अब जो c है इसके मल्टीप्लाई में यहाँ कर दूँ, जो नीचे c बैठा हुआ है, ठीक है, तो two time root of c into z minus b minus a, हाँ जी, तो ये बन जाएगा c a x plus c y plus c b, ठीक है जी। तो two time root of c into z minus b minus a is equal to, अब सी ए की वैल्यू क्या लिखें, देखो सी ए यहाँ पे है, ए की मल्टीप्लाई यहाँ कर दो तो मेरे पास सी ए बन जाएगा, और सी ए की वैल्यू क्या आ गई, वन के इक्वल आ गई, तो मेरे पास बनेगा एक्स प्लस का सी वाई प्लस का सी बी, सी बी है तो इसको मैं कोई कांस्टेंट मान लेता हूँ कि मेरे पास कोई कांस्टेंट जी लैम्डा मान लिया मैंने यहाँ पे, ठीक है, कि लैम्डा कांस्टेंट के इक्वल आ गया, वेयर जो लैम्डा है वो क्या है जी, सी बी के इक्वल, मैंने ये पुट कर दिया, ठीक है, और सी ए की वैल्यू वन के इक्वल है because of C A is equal to one, ठीक है, सी ए की वैल्यू वन मेरे पास यहाँ से आ गई, इतना काम हमारे पास हो गया। ओके, तो इसके बाद हम क्या कर सकते हैं, यहाँ पे x प्लस के सी वाई प्लस के y two time this. Okay, हम इसके बाद यहाँ तक छोड़ सकते हैं, हमारा आंसर आ गया, बट एक स्टेप और कर देते हैं, यहाँ से स्क्वायर बोथ साइड कर देते हैं, तो four time c into z minus b minus a ये हमारे, हमारे पास बन जाएगा, और x प्लस के सी वाई प्लस के लैम्डा इसका स्क्वायर, तो ये हमारा क्या आ जाएगा, hence the required complete integral. ठीक है जी, तो यहाँ पे हमारा क्वेश्चन नंबर थर्टीन कंप्लीट होता है। अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टीन की। Question number fourteen, p square plus q square into x is equal to p z. Let f of x y z p q is equal to p square plus q square x minus p z is equal to zero, equation number one. Here f p, f p हमारे पास p time derivative two p और माइनस का z, f q is equal to two q x, f x is equal to p square plus का क्यू स्क्वायर, ठीक है जी, f y is equal to zero, f z is equal to minus का पी। इतना का हमारे पास हो गया Charpit's auxiliary equation आर। तो हमारे पास बनेगा d x upon minus f p D Y upon minus F Q, D Z upon minus P time F P minus Q time F Q is equal to D P upon F X plus के P time F Z is equal to D Q upon F Y plus के Q time F Z is equal to D F upon zero. ठीक है जी, तो D X upon F P, F P की वैल्यू टू पी माइनस जेड, तो माइनस का two P minus Z D Y upon minus का एफ क्यू की value two P two Q X D Z upon minus का पी टाइम एफ पी की value two P minus Z minus का क्यू टाइम एफ क्यू की वैल्यू टू क्यू एक्स, तो टू टाइम क्यू स्क्वेयर एक्स। ठीक है जी, ये हमारे पास बन जाएगा। तो D P upon F X, F X की value P square plus Q square plus P time F Z, F Z की वैल्यू हमारे पास है माइनस पी, माइनस पी और एक पी ए है, तो ये बन जाएगा माइनस का P square. D Q upon F Y, F Y की वैल्यू हमारे पास जीरो और Q F Z, F Z की वैल्यू माइनस पी और क्यू, तो माइनस का P Q is equal to D F upon zero. ठीक है जी, तो यहाँ से देखो P square minus P square cancel out हो जाएगा, तो हमारे पास क्या बचेगा यहाँ से ओनली क्यू स्क्वायर। ठीक है, ओके, इसको मान लेते हैं equation number two. Taking fourth and fifth fraction या from fourth and fifth fractions we get, तो यहाँ से बनेगा हमारे पास D P upon Q square is equal to D Q upon minus P Q, तो यहाँ से क्यू से क्यू कैंसिल आउट हो जाएगा, तो D P upon Q is equal to D Q upon minus का पी, तो यहाँ से पी कोई साइड भेज दो, क्यू को साइड भेज दो, तो पी डी पी इसको साइड ले आऊँ माइनस प्लस का Q D D Q is equal to zero. इसका करते हैं इंटीग्रेशन, इंटीग्रेटिंग, जब इसका इंटीग्रेशन करेंगे तो यहाँ से हमारे पास आएगा P square by two plus Q square by two is equal to एक कॉन्स्टेंट मान लेते हैं ए के इक्वल। ठीक है जी, इसको नाम देते हैं इक्वेशन नंबर थ्री का। तो अब बात करते हैं फ्रॉम वन एंड थ्री से। ठीक है, ये सब जल्दी से नोट कर लीजिए आप। तो अब फ्रॉम वन एंड थ्री, तो यहाँ पे हमारे पास P square plus Q square है, तो P square plus Q square upon में टू आया हमारे पास, तो क्या करते हैं इस टू को साइड भेज देते हैं। ठीक है जी, और ये हमारे पास अगर कोई कांस्टेंट ए के इक्वल, राइट, तो P square plus Q square is equal to A, तो हमने ये ले लिया कांस्टेंट यहाँ पे, राइट। तो यहाँ से देखो क्या बनता, P square by two plus Q square by two is equal to ये बनता टू सी। ठीक है, तो हमने क्या किया इसको P square plus Q square is equal to A, where Two c is equal to a, आप ये लिख सकते हो, अदरवाइज डायरेक्ट भी लिख दो, कोई प्रॉब्लम नहीं है क्योंकि ये कांस्टेंट है और कांस्टेंट को हम दूसरा कांस्टेंट लेट कर सकते हैं, कोई इशू नहीं है। तो पी स्क्वायर प्लस क्या स्क्वायर की वैल्यू क्या है, यहाँ से ए के इक्वल आई है, तो यहाँ पुट कर देंगे तो ये बन जाएगा हमारे पास ए एक्स माइनस का P Z is equal to zero, तो यहाँ से P Z is equal to a x और P is equal to a x upon में जेड। ठीक है जी। देयरफॉर फ्रॉम थ्री से, थ्री से हमारे पास पी की वैल्यू ये है, तो यहाँ से क्यू स्क्वायर की वैल्यू कितनी हो जाएगी, Q square is equal to a minus का पी स्क्वायर, ए माइनस का पी स्क्वायर की value a square x square upon z square, तो ये बन जाएगा a into z square minus का ए स्क्वायर एक्स स्क्वायर अपॉन में जेड स्क्वायर। तो यहाँ से क्या की वैल्यू आ जाएगी, square root of a z square minus का ए स्क्वायर एक्स स्क्वायर अपॉन में जेड। ये जेड रूट से बाहर है क्योंकि इस पर स्क्वायर करेंगे तो स्क्वायर से रूट कैंसिल आउट हो जाएगा। ठीक है जी। तो क्या की वैल्यू हमारे पास ये आ गई, therefore d z is equal to P d x plus के क्यू डी वाई। तो यहाँ से डी जेड पी की वैल्यू हमारे पास है ए एक्स अपॉन में जेड डी एक्स प्लस के क्यू की वैल्यू है root of a z square minus का a square x square upon में जेड डी वाई। ठीक है जी, इतना काम हमारे पास हो गया है, जल्दी से इसको नोट कर लीजिए। इसके बाद हम क्या करेंगे, यहाँ पे जेड यहाँ पे जेड यहाँ पे एलसीएम लेके उस साइड भेज देते हैं, तो ये बन जाएगा z d z is equal to a x d x plus के root of a z square minus का a square x square d y. ठीक है जी, ए एक्स डी एक्स है, इसका इंटीग्रेशन आसानी से हो, हो जाएगा, तो इसको ले आते हैं इस साइड, जेड डी जेड माइनस का a x d x is equal to root of a z square minus का a square x square d y. उसके बाद जेड डी जेड माइनस का ए एक्स डी एक्स अपॉन में इसको नीचे लेके आते हैं ए जेड स्क्वायर माइनस का a square x square is equal to d y. ठीक है जी, इतना काम हमारे पास हो गया। अब देखो ध्यान से, क्या इसकी वैल्यू ऊपर प्रेजेंट है, यहाँ से डेरिवेटिव करेंगे इसका तो टू ए जेड आएगा। ठीक है, लेकिन हमारे पास यहाँ पे क्या सिर्फ जेड है, तो ऊपर क्या होना चाहिए, टू ए भी होना चाहिए। हाँ जी, इसका डेरिवेटिव करेंगे तो यहाँ से टू ए स्क्वायर एक्स आएगा, लेकिन मेरे पास तो ए है ऊपर, ए एक्स है, तो टू ए भी चाहिए, तो क्या करते हैं इसको मल्टीप्लाई कर देते हैं जी, किसके साथ, ए के साथ। तो ए जेड डी जेड माइनस का a square x d x upon में root of a z square minus का ए स्क्वायर एक्स स्क्वायर, यहाँ मल्टीप्लाई की है तो यहाँ भी मल्टीप्लाई करना पड़ेगा मुझे। ठीक है, मल्टीप्लाई कर तो डिवाइड भी करना पड़ता है। ठीक है जी, अब इतना कम हो गया हमारे पास, ए जेड तो आ गया, लेकिन अब टू भी चाहिए, तो क्या करते हैं इसको टू से मल्टीप्लाई करते हैं और टू से डिवाइड करते हैं। ठीक है जी, ये चीज़ आप नोट कर ली होगी।
तो इसको टू से मल्टीप्लाई टू से डिवाइड करेंगे तो टू ए जेड माइनस का two a square x d x और यहाँ पे डी जेड और वन अपॉन में टू, और नीचे हमारे पास है root of a z square minus का a square x square is equal to a d y. हाँ जी, अब देखो ध्यान से, इसका डेरिवेटिव करो टू ए जेड तो टू ए जेड, इसका डेरिवेटिव करो two a square x, two a square x, minus है तो माइनस है, ठीक है, इतना काम हो गया। बट यहाँ पे रूट भी है, रूट भी है तो इसका डेरिवेटिव क्या आना चाहिए, वन अपॉन आना चाहिए ना, तो वन अपॉन हमारे पास प्रेजेंट है, ठीक है जी। तो यहाँ से हम क्या लिख सकते हैं, तो one by two d of a z square minus का a square x square is equal to a d y, ठीक है। इसका डेरिवेटिव आप करोगे तो हमारे पास ये मिल जाएगा, ठीक है जी। ये मिलेगा कब, जब यहाँ पे क्या आएगा, रूट। इसका डेरिवेटिव करके देख लो, आपको यही आंसर मिल जाएगा, ठीक है। इंटीग्रेटिंग वी गेट, तो यहाँ से मिलेगा वन बाई टू, इसका डेरिवेटिव हटाएंगे तो ये बन जाएगा हमारे पास root of a z square minus का a square x square is equal to a y plus a constant b, ठीक है जी। ये टू यहाँ पे है, टू के भेज दूँ साइड, ठीक है, तो हमारे पास टू को यहाँ भेज देता हूँ मैं, ये टू टाइम हो जाएगा, ओके। ये हमारे पास बच गया, हमें चाहिए जेड की वैल्यू, तो यहाँ से हम क्या कर सकते हैं, इसका आंसर ये भी हमारे पास ठीक है, हम इसका स्क्वायर बोथ साइड भी कर सकते हैं, ए जेड स्क्वायर माइनस का a square x square is equal to, यहाँ से बनेगा हमारे पास four time a y plus के बी का whole square. This is the required complete integral, ठीक है जी। तो यहाँ पे हमारे फोर्टीन क्वेश्चन तक कंप्लीट होते हैं। अब तीन चार क्वेश्चन और बच गए हैं, वो करेंगे नेक्स्ट क्लास के अंदर। तब तक के लिए वीडियो को एंजॉय करो, अच्छी लगे तो अपने फ्रेंड के साथ ज़रूर शेयर करो। Bye bye, take care, see you, thank you for watching.